नमस्कार दोस्तों, Zaika Special में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बताने जा रही हूँ मकर संक्रांति की खास लाई, जो आपको बेहद ही पसंद आएगी और खाने में ये काफ़ी टेस्टी भी है और बच्चों को बेहद ही पसंद आती है। जो एक हफ्ते पहले से इसकी तैयारी हम लोग कर लेते हैं बनाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपको बना के दिखाना। तो यहाँ पे मैं ढाई सौ ग्राम मुढ़ी को ली हूँ, जिसे मुरमुरा भी बोलते हैं। और यहाँ पे इसे मैं चाल लूँगी और चाल कर इस तरह से देखिए कितना काफ़ी गंदा निकल रहा है। तो यहाँ पे इस तरह से चाल के हम इसे हटा लेंगे। और यहाँ पे मैं ढाई सौ गुड़ ली हूँ। आधा कप यहाँ पे मैं पहले से कढ़ाई को गर्म करके रखी हूँ और यहाँ पे आधा कप पानी डाली हूँ, जिसमें ढाई सौ ग्राम मैं यहाँ पे गुड़ डाल रही हूँ चाशनी तैयार करने के लिए। और इसे अच्छे से हम इस तरह से चलाते रहेंगे यहाँ पर। और फ्लेम को आप मीडियम में ही इसे पकाएं यहाँ पर। और इसी तरह से बीच बीच में हम चाशनी को चलाते रहेंगे। फ्लेम बिल्कुल हाई नहीं रखें, क्योंकि ये काफ़ी बहुत ही जल्दी ये जलने लगता है। तो ये कलर भी कितना इसका अच्छा दिख रहा है और काफ़ी बहुत ही अच्छा यहाँ पे चाशनी तैयार हो रहा है इसका। देखिए ये गुड़ जो है काफ़ी इकट्ठा हो रहा है, कढ़ाई को बिल्कुल छोड़ते हुए ये देख सकते हैं। तो ये जिसे हम पाक भी बोलते हैं। तो ये लाई बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो मकर संक्रांति से पहले हर घर में ये मतलब लाई तैयार बनाना हम लोग शुरू कर देते हैं बच्चों के लिए खासकर। तो ये देखिए ये चाशनी बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो पाँच मिनट तक, पाँच मिनट में यह चाशनी बिल्कुल तैयार हो जाता है। और इसी तरह से चलाते हुए मैं आपको यहाँ पे आ, ये चाशनी देखिए यहाँ पे दिखाया जा रहा है आपको, एक तार की चाशनी होनी होनी चाहिए बिल्कुल। और ये रेसिपी मेरी मदर इन लॉ दिखा रही है आपको बनाकर। अब हम इसमें मूढ़ी डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, जिसे मुरमुरा भी बोलते हैं। बिहार और यूपी में खास कर मतलब इस लाई को एक हफ्ता दस दिन पहले से बनाना स्टार्ट कर दिया जाता है, खासकर बच्चों के लिए स्पेशली से।
तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसे मिक्स बिल्कुल जल्दी जल्दी किया जाता है ताकि ये लाई जो है बहुत अच्छे से बंधा जाए और काफ़ी गर्म होता है। तो हाथों को अपने थोड़े से पानी से इसे भिगो के तब इसे आप इसकी लाई को बांधें ताकि वो आपके हाथों में चिपके नहीं। तो आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहे। तो इसी तरह से हम सारे लाइयों को बांध लेंगे। बहुत लोग इसे laddu भी बोलते हैं। तो हाथों से दबाते हुए इसे गोल गोल इस तरह से हम राउंड करते हुए laddu को बांध लेंगे इस तरह से लाई को। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ मेरी रेसिपी को शेयर करें, कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को ऑन कर ले। तो इस तरह से सभी लाइयों को हमने मदर इन लॉ जो है आपको दिखा रही है बांध कर बिल्कुल। तो सारी लाई हमारी तैयार हो गई है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं सारी लाइयों को आपको दिखा रही हूँ सर्व करके। Thank you, bye bye.